Karate series cobra kai, जिसका Season 6 PART-1 जो नेटफ्लिक्स पर रिलीज हो गया है 5 एपिसोड्स के साथ। और इस Season 6 में हमें टोटल अलग-अलग 3 पार्ट्स देखने मिलेंगे और बाकी के जो 2 पार्ट्स हैं उनमें भी हमें 5-5 एपिसोड्स देखने मिलेंगे। मतलब कि Season 6 में हमें टोटल 15 एपिसोड्स देखने मिलेंगे। इस Season 6 का पार्ट 2 जो 15 नवंबर 2024 को रिलीज होगा और इसका पार्ट 3 जिसके अभी तक कोई कंफर्म डेट नहीं आई है, लेकिन वो 2025 में रिलीज होगा, ये कंफर्म है। और अगर वैसे देखा जाए तो सारे के सारे 15 एपिसोड एक साथ रिलीज करते तो as the audience point of view से वो अच्छा रहता। cobra kai के सभी सीजन्स यानी कि 6 सीजन्स को मिला के टोटल 65 एपिसोड्स हैं और इसकी जो पुरानी स्टोरी है, जो बैक स्टोरी है, जिस पर 3 मूवीज है और इन 3 मूवीज के अलावा 2 और मूवीज हैं, लेकिन उनका अभी तक इस cobra kai series से कुछ खास कनेक्शन नहीं है। तो अब बात करते हैं ये जो नया Season 6 रिलीज हुआ है इसके 5 एपिसोड्स की। तो इसके पहले एपिसोड में हमें ये दिखाया कि अभी सभी जो सारे कैरेक्टर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, उनकी जिंदगी में क्या चल रहा है, उनका कौन दुश्मन है और कौन उनका दोस्त है। तो ये सारी चीजें हमें स्टार्टिंग में ही दिखा दी, तो इस वजह से हमारा थोड़ा सा अच्छा खासा रिकेप हो गया। इन 5 एपिसोड्स की कहानी में 3 सेंसे जो मिलकर बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं, कराटे का एक मेगा इवेंट होने वाला है उसके लिए, जिसमें 6 लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा, जिन 6 लोगों में एक मेल कैप्टन और एक फीमेल कैप्टन होगी। तो इनका सिलेक्शन किस तरीके से होता है वो हमें इन 5 एपिसोड्स में देखने मिलता है। दूसरी तरफ दुश्मन यानी कि जॉन क्रिस, वो भी अपने स्टूडेंट्स के साथ इस इवेंट में आया है। अब यहाँ से इसके आगे क्या होगा वो हम इसके नेक्स्ट 5 एपिसोड्स यानी कि पार्ट 2 में देखने मिलेगा। और इस पार्ट 1 में हमें कुछ नए कैरेक्टर भी देखने मिले। ये cobra kai एक ऐसी दुनिया है जहां पर हर बच्चा कराटे सीखना चाहता है और सबसे बेस्ट बनना चाहता है। Season 6 में कुछ ऐसी चीजें थी जो प्रेडिक्टेबल थी, लेकिन अभी भी cobra kai ने अपनी टोन नहीं छोड़ी है, उसमें उसने पकड़ बना के रखी है। पहले जो सारी चीजें थी अभी भी वही सेम चल रहा है। पर हाँ, अभी तक कोई ऐसी बड़ी हमें फाइट भी देखने नहीं मिली है, लेकिन बहुत ही जल्द देखने मिलेगी। पार्ट 1 की कहानी अभी खत्म नहीं हुई है, जो पार्ट 2 की स्टार्टिंग में ही हो जाएगी और फिर एक नई कहानी स्टार्ट होगी जो पार्ट 3 में खत्म होगी और फिर ये सीरीज ही खत्म हो जाएगी। हाँ, आपने सही सुना, क्योंकि ये जो Season 6 है वो cobra kai का लास्ट सीजन है। इसके बाद आगे हमें और कुछ नहीं देखने मिलेगा। पार्ट 1 में कुछ ऐसे सवाल भी हैं जिनके जवाब हमें अभी तक नहीं मिले, पर वो जवाब हमें बहुत ही जल्द मिल जाएंगे। और अब अगर किसी सीन की बात करनी हो जिसमें मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, तो सब लोग इंतजार कर रहे थे, बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड थे कि लड़का होने वाला है या लड़की। पर मैं दूसरी तरफ ये सोच रहा था कि यार अभी तो बहुत ही ज्यादा टाइम है, अभी तो बाकी है वो पल, वो घड़ी अभी अब आएगी, तो ये सब लोग एक्साइटेड किस चीज के लिए हैं। पर फिर मुझे पता चला कि इन्होंने प्री टेस्ट करवाया है इसलिए। एंड ये बंदी जो लग तो सही रही थी यार, मस्त है, पर <laughs> कुछ नहीं, चीटिंग की है इसने, तो उसका भी आगे खुलासा होगा। cobra kai season 6 जिसकी कहानी अभी भी अधूरी है, तो अगर आपको अधूरी कहानी वाला कुछ देखना नहीं है तो इसको आप अभी स्किप कर दो, थोड़ा सा इंतजार कर लो, करीब एक साल का भी हो सकता है, तो तब तक ज-, इसके जो सारे पार्ट्स हैं यानी कि तीनों पार्ट्स है वो रिलीज हो जाते हैं, तो एक साथ ही देखना। लेकिन अगर आपसे उतना इंतजार नहीं होगा तो अभी देख लो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर आप cobra kai को पहले से ही फॉलो कर रहे हो तो आपको पता ही होगा कि आपको इसमें क्या देखने मिलेगा। लेकिन अगर आप एकदम ही नए हो, आपको पता ही नहीं है कि cobra kai क्या है, तो इसे जरूर से देखो। ये एक सीरीज आपको बहुत बहुत ज्यादा पसंद आएगी। टू बी ऑनेस्ट, मैंने भी जो cobra kai की पुरानी मूवीज है वो नहीं देखी है, सिर्फ ये सीरीज ही देखी है। जिसके पीछे का एक ये भी रीजन है कि जब मैंने इस cobra kai series को देखना स्टार्ट किया था थोड़े समय पहले, करीब 2-3 साल पहले, तो तब मुझे पता ही नहीं था कि इसकी पहले की ओल्ड मूवीज भी हैं, तो इस वजह से मैंने देखा ही नहीं। अगर मुझे पता होता तो मैं उसको जरूर से देखना। पर वैसे एक कोई बड़ी प्रॉब्लम वाली भी बात नहीं है, क्योंकि इस सीरीज के अंदर वो जो सारे रिकेप है, पुरानी जो कहानी है वो आती रहती है, तो हमको सब कुछ समझ में आ जाता है कि चल क्या रहा है। हाँ, माना कि Season 6 Part 1 की कहानी अभी भी अधूरी है, लेकिन फिर भी ये मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया, क्योंकि इनकी जो पुरानी वाली वो जो फीलिंग है, पुराना जो cobra kai हम अब तक देखते आ रहे हैं वही अभी भी सेम है। वाइब में इन्होंने पकड़ बना के रखी है, जिस वजह से ये मुझे पसंद आया और मैं इसे 8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देना चाहूंगा। अगर आप इसको देखना चाहते हो तो हिंदी डब के साथ भी देख सकते हो। जो 5 एपिसोड्स हैं उनका रन टाइम 35 से 40 मिनट के आसपास का है, तो इसे देखने में आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर देखना चाहते हो तो समझ लो ऐसे ही थोड़े टाइम में आप देख डालोगे। मैंने तो एक नाइट में ही खत्म कर दिया और फिर सो गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी किसी वीडियो के साथ।